आज के जन में जातक सुंदर, विद्वान, सांत हिर्देवाले और आज के जन में जातक सुंदर, विद्वान, दयन, आश्वर, युक्त, नियम पुर्वक रहने वाले ब्यावारिक और अस्पष्ट वादी होते हैं। बिज्ञान और तकनीकी कारियों में दर्ष और विशम परिस्थितियों का धैर पूर्वक सामना करने वाले भी होते हैं। यदि सहयोगी लगन रहा शनी और चंद्रमा की इस्थिति अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे। आज भी चंद्रमा की युती राहू के साथ बनी रहेगी। हलाकि चंद्रमा आज अपने घर में ही बैठे हुए हैं। मानसिक सक्रियता रचनात्मक प्रयासों की सोच और काम करने का उच्था बना रहेगा। मगर साथ ही साथ सम्मंधित मामलों में भ्रम की स्थिति भी पैदा होती रहेगी। और निरने लेने की छमता में उतार-चड़ाओ बना रहेगा। मेश रासी के जातकों के लिए कार योजनाओं की सक्रिय मानसिकता बनी रहेगी। आर्थिक लाव मन मुताविक मिलता जाएगा। भविश की योजनाओं में नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा। नई कार योजनाओं के प्रस्ताव सामने आएंगे और साजेदारी सफल रहेगी। मगर कुछ मामलों में घ्रम की स्थिती प्यादा हो सकती है। इसलिए महत्पुन निर्ने सोच समझ कर पारिवारिक सदस्यों की प्रिरणा की अनुसार लेना चाहिए। सरकारी कामकाज और वैवाहिक मामलों के लिए भी आज का दिन अनुकूल रहेगा। अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलता रहेगा और सफलता के योग बनते हैं। ब्रिश रासि के जातकों के लिए स्वास्त संबंधी मामलों में संतुष्टी मिलेगी और कारी उर्जा बढ़ी रहेगी। नई कारी और जिनाओं के लिए रचनात्मक सक्रियता का विकास होगा और नए मामले सामने आएंगे। घरेलू संसाधनों पर निवेश की प्रवृत्ती अभी बनी रहेगी, आर्थिक लाव मन मुताविक मिलता रहेगी। संतान संबंधी आत्मिश्वास में बिद्धी होगी और अध्यान अध्यापन में सफलता का संकेत मिलता है। नीजी संबंध प्रगाड होंगे और पारिवारिक दाईतों की पूर्ती होगी। मिथुम राशिके जातकों के लिए धन लाव की इस्थिती मन मुताविक बनी रहेगी और आय संबंधी नए मामले सामले आएंगे। कारे छेतर में विकास का दोर जारी रहेगा और पारिवारिक वेरणा बनी रहेगी। सरकारी कामकाज में सहयोग मिलेगा और साजेदारी सफल रहेगी। मगर बित्तिय लेन देन में सावधानी रखनी चाहिए नीजे सुख और संसाधनों पर निवेश का योग बना हुआ है अध्यान अध्यापन में सहयोग जारी रहेगा और सफलता संभावित है करक रासिके जातकों के लिए कारे शेतर की व्यस्तता बनी रहेगी और अतिरिक्त जिम्मेदारी का संकेत मिलता है नई कारियों जनाओं में सासन सत्ता वाधिकारियों का सहयोग बना रहेगा विभागी अमामलों में उन्नती के अवसर मिलेंगे और आर्थिक लाव के नए विकल प्रस्पित होंगे आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा और नीजी संबंधों में सुधार मिलेगा अस्थाई निवेस और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा अध्यन अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी सक्रियता बनाए रखें सिंग रासी के जातकों के लिए अपने नीजी सुख संसावनों पर खर्च की स्थिती संबावित है यात्रा का योग बनता है साथ ही साथ अनावर्षक विवाद या तनाव की स्थिती सामने आ सकती है यात्रा के दोरान अपने सामान की सुरक्षा पर ध्यान रखना चाहिए गायब होने या चोरी होने का अंदेशा बनता है हाला कि कारे छेत्र का निरंतर विस्तार होता रहेगा और नई कारियोजनाओं का प्रस्ताव लागू होगा आर्थिक लाव की स्थिती सामाने रहेगी और नीजी संबंधों में मानसिक दबाव का संकेत मिलता है संतान संबंधी मामलों में चिंता हो सकती है और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा और सफलता की संभावना बनती है कन्याराशी के जातकों के लिए कार शेत्र में सहयोग और सकारात्मक पेरणा बनी रहेगी और धन लाव के नए अवसर सामने आएंगे नई व्यावसाईक योजनाएं आसानी से संपन्ध होंगी और आठिक लाव मन मुताबिक मिलता रहेगा साजेदारी के काम में लाव संभव है और महिला वर्ग से अप्रत्यासित लाव की उम्मीद बनती है नकारात्मक सोच वाले व्यक्षियों से सावधानी अप्यक्षित है अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा और प्रयास जारी रखे है वैवाएक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा तूला रासी के जातकों को गुरु जनों एवं बुजुर्गों का असिरवाद और प्रयाना बनी रहेगी सासन सप्तावा अधिकारियों का सहयोग भी मिलता रहेगा कारी छेतर में नियत्वित्व करने का मौका मिलेगा उद्देशों की पूर्थी होगी नई कारीयोजनाओं में ब्यस्तता बनी रहेगी कर्तब निष्ठा और दक्षता एक नए रूप में आपकी पहचान बनाएगी मगर कारीयोजनाओं में नकारात्मक व्यक्तियों की उपस्तिती वाद विवाद और रुकावटों का संकेत देती है फिर भी आतिक लाप सामानी रहेगा संतान संबंदी मामलों में आत्म विश्वास बढ़ेगा और पारिवारिक दायत्य की पूर्ती होगी विद्याथियों के लिए आज का दिल सफलता दायक से दोगा ब्रिश्चिक रासी के जातकों को हर छेत्र में सावधानी रखनी चाहिए कार छेत्र में रुकावट, अनावस्यक और अप्रत्यासित गड़वड़ी का अंदेशा बनता है स्वास संबंदी मामलों में भी सावधानी रखनी चाहिए नई कारी और जिनाओं में ब्यवस्ता की गड़वड़ियां और साजिस संभावित है अपने ही कामों के प्रती संतुष्टी की भावना में कमी महसूस होगी आपका आत्म विश्वास और रचनात्मक सक्रियता भी प्रभावित हो सकती है धैर और संयम से काम लेते हुए अपने प्रयास जारी रखे संतान संबंदी चिंता लगी रहेगी और आठिक पक्ष सामाने रहेगा विध्याथियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा तरक सक्ती बनी रहेगी और सफलता संबावित है धनूराशी वाले जातकों के परिस्रम करने की प्रभृत्ती और आत्म विश्वास में गुरात्मक सुधार मिलता जाएगा मगर आज का दिन अंचाही यात्राओं और स्वास्य संबंदी जटिलताओं के बीच बीतेगा हाला कि कारिष्षत की निरंतरता बनी रहेगी और योजनाओं का बिश्तार होता जाएगा अतिरिक्त संसाधनों के लिए धन की आवस्च्टा महसूस होगी साजय जारी के कामों में लाव संभावित है आए संबंदी मामलों में सहयोग मिलेगा और रुके हुए काम पूरे होंगे अध्यनभ ध्यापन में निरंतरता बनी रहेगी और सफलता मिलेगी मकर राशी के जातकों के लिए आज का दिन स्वास संबंधी मामलों पर केंद्रित रहेगा साथ ही साथ आर्थिक मामले में सुधार की प्रत्रिया की मानसिक्ता बनी रहेगी साथ ही आपका आत्म विश्वास और ज्रिध इच्छा सक्ती हर काम को करने में सक्षम रहेगा संतान संबंदी मामलों में आत्मी स्वास बढ़ता जाएगा और नीजी संबंद प्रगाड होंगे। अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा। वाद विवाद और नकारात्मक विचारों वाले दर्गियों से दूरी बना कर रखें। कुम्भरासि के जातकों के लिए स्वास संबंदी जटिलताएं बढ़ सकती हैं और अनावर्शक मानसिक दबाव महसूस होगा। आथिक लाव के इस्थिती सामाने रहेगी और कारी योजनाय जारी रहेंगी। सरकारी कामकाज में सहयोग मिलेगा और नय प्रस्ताव सामने आएंगे। मगर महतुपूर निर्णय सोच समझ कर लेना चाहिए। राहु चंद्रमा की यूती आपके छठवे घर में चल रही है। बिरोधी सक्री रहेंगे और साजिस के सिकार हो सकते हैं। अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा। मगर सफलता संभावित है। और वाहन चलाने में सावधानी रखें। मीन डाशी के जातकों को पारिवारिक प्रिरना सकारादमक रूप से मिलती रहेगी। कारे छेतर में प्रयासों का दौर जारी रहेगा। मगर कुछ कार्योजनाओं में धीमी गति का संकेत मिलता है। आपका उर्जा, अस्तर और आत्म विश्वास प्रभावित रहेगा। निरना लेने की छमता में उतार चड़ाव संभावित है। नई कार्योजनाओं का प्रस्ताव स्विकार करने एक से पहले उचित निरना लेना आवश्यक होगा। धन संबंधी मामलों में सहयोग मिलता रहेगा। संतान संबंधी मामलों में कुछ रुके हुए काम संपन होंगे। विद्याक्तियों के लिए आज का दिन अच्छा होगा। उत्साह जनक परिडाम संभावित है। आज के लिए वस इतना ही। काल फिर मिलेंगे। ओम नमाशिवाए।